हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय रेलवे में बहुत से अलग अलग कार्य प्रणाली है जिसे आम जनता जानती ही नहीं है। तो आज इस video में हम IPS room क्या होता है इसी के बारे में जानने वाले हैं। तो इस video के अंत तक बने रहिए और हमेशा की तरह हम आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटेस्ट वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। IPS का मतलब होता है Integrated power supply room. आपको तो मालूम ही होगा कि भारतीय रेलवे में सिग्नलिंग की महत्वता कितनी होती है और एक सिग्नल से ही दूसरा सिग्नल पैनल कंट्रोल होता है। मतलब कि अगर एक सिग्नल में खराबी आती है तो उस सेक्शन के सारे सिग्नल्स खराब हो जाएंगे या काम नहीं करेंगे और ऐसी समस्या उत्पन्न हो जाती अगर ये IPS ROOMS न बनाए जाते तो। अब मैं आपको बताता हूँ कि IPS ROOMS में होता क्या है। देखिए, सिग्नल्स में होते हैं सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक चिप्स, जीपीएस और एलईडी लाइट्स, जिन्हें कंट्रोल करने के लिए विद्युत की आवश्यकता होती है। अगर स्टेशन पर पावर हाउस द्वारा आने वाली बिजली के सहारे इन सिग्नल्स को ऑपरेट किया जाएगा तो समस्या आएगी, जैसे कि कभी अचानक लाइट चली गई तो सारे सिग्नल बंद पड़ जाएंगे और इससे पूरा रेलवे सिस्टम ध्वस्त पड़ जाएगा और कई ट्रेनें रुक जाएंगी। इस समस्या से निपटने के लिए इन IPS ROOMS को बनाया गया है। IPS ROOMS में बैटरीज का बनाया हुआ एक सर्किट होता है जो कि सिग्नल्स को निरंतर power supply किया करता है। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि भारतीय रेलवे के रेल मार्गों के स्टेशनों पर एक IPS room होता है, उसका अर्थ व काम क्या होता है। अगर आज की video में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस video को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय रेलवे से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और video देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी video में, तब तक के लिए बाय बाय।